अगली एक्टिंग दी परफॉर्मस लेके आ रहा बच्चा एश्लीन ओ डाकिया आया डाकिया ओ डाकिया आया डाकिया चिठिया आया सजना दिया आजो सारे बड़ा मोरी चिठि दोर्मस आई। बटा ये तरको क्या दिख रहा है ओ हरजीत तू बता ये तरे को क्या दिख रहा है तुम दोनों को ये चिठी दिखती है तुम दोनों ने आज से पहले मेरे चहरे पर इतनी खुशी देखी है क्या नहीं न ओए जवानों मेरी छुटी सेंक्षन हो गी है मैं घर जा रहा हूं यहे चलो जो मैं तो अपना समान बांद के चला घर परण जीत्ते टाइम क्या हुआ है तो नहीं दो हो गए मेरी तो गाड़ी का टाइम हो गया मैं चला घर उसक दीपा जी बताओ घरवालन को कुछ कहना है ठीक है ठीक है बोल दूंगा जिठी लिखते रहना मुलिट काके बैठन वाले हो बैठो मैं तो चला घर सर मधुरादास तुम्हारी छुटी मनजूर हुई है क्योंकि तुम्हारे घर में प्रॉब्लम है लेकिन ये जो खुशी का बेहुदा नाच तुम अपने भाईयों के सामने कर रहे हो अच्छा नहीं लगता दुनिया में किसे प्रॉब्लम नहीं जिन्दगी का दूसरा नाम प्रॉब्लम है बता हमारे भाईयों में कोई ऐसा भी है जिसकी विज्वा माँ खुद उसे आखों से देख नहीं सकती और उसका इकलाता बेटा रेगिस्तान की धूल में खो गया है हमारे भाईयों में कोई ऐसा भी है जिसकी मा की अस्तियां इंतजार कर रही है कि उसका बेटा जंग जीत कर आएगा और उसे गंगा में बहा देगा हमारे भाईयों में कोई ऐसा भी है जिसका बुड़ा बाप अपने जिन्दगी की आखरी घड़ियां गिन रहा है और हर रोज मौत को ये कहकर टाल देता है कि मेरी चिता को आग देने वाला दूर बॉर्डर पर खड़ा है कोई ऐसा भी है जिसकी बीवी, बच्चे उससे मिलने के लिए तड़प रहे हैं बता अगर इन सब ने अपनी प्रॉब्लम्स का बहाना देकर छुट्टी ले ली तो ये जंग कैसे जीती जाएगी बता कैसे जीती जाएगी ये जंग बता मधुरादास इससे पहले कि मैं तुझे गगदार करार देखकर गोली मार दूँ भाग जा यहां से नहीं सर मैं दुनिया की आँखों के सामने गगदार नहीं बनना चाहता मैं जब जीत कर ही घर वापिस जाओंगा जै हिंद भारत माता की जै इसमें के कैच्छी इसमें के कैच्छी ती के कैच्छी है क्या अजी आपको नहीं पता तुझे कितना आए दम दूरिया के सामने अपना टैलेंट लाने के लिए शबसे अच्छा टैलेंट जो है इनका नमबर क्या? 90417333 7333